हेलो फ्रेंट, स्वागत है आपका हमारी चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं लोकी का ऐसा नास्ता जिसे खाने के बाद आप लोकी का ये नास्ता पार बर बनाना चाहेंगे खाने में ये बहुत ज़दा क्रिस्पी और हेल्दी होगा और बनाना भी इसे बहुत ही आसान है तो चलिए फैंट बिना किसी देरी के फटा पट्चे सनास्तियों को बनाना स्टार्ट करते हैं लेकिन उसे पहले दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नहीं है और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पटा पट्चे सब्सक्राइब कर लें साथ में जो घंटी आदी उसे भी जरूर प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर जब भी नहीं वीडियो है इसकी नोटिफिकेशन यानि के मेसेज़ आपको मिल सके और आप पटा पट्चे वीडियो को बाच कर सके पटा पट्चे सनास्तिय को एसमी नहीं चाही होगी लाओकी आप इस तरह की चोटी इस वगईवे बिलकुल भी नही होते है उनसे पहले अपने लाओकी को हम अच्छे से पिल कर लें गए और पिल करने के बाद अपनीसे हम दो टुकडों में कट कर लेंगी तो आगे वाले पार्ट का हम इस्तमाल करेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा सौफ्ट होता है और इसमें बीच बिल्कुल भी नहीं होते तो इस तरह से हम इसके छोटे-छोटे Slices कर लेंगे उसके बाद इसके बाद इसको छोटे-चोटे Qube में कट कर लेंगे तो सारी लोकी को कट करने के बाद आप हम एक mixing जा ले लेंगे और अपनी सारी लोकी के cubes को हम इसके अंदर डाल देंगे तो सारी लोकी को डालने के बाद इससे हम पीस लेंगे इसमें आपको पानी वगएरा कुछ भी आड़ने करना इसी तरह से पीस नहीं है यहां पर देखे लॉकी का पेस्ट ये बनके तयार हो चुका है, तो कुछ इसी तरह का गाड़ा सा पेस्ट बनके तयार होगा, तो अब अपनी लॉकी के पेस्ट को हम एक पौल में ट्रांसफर कर लेंगे, और इस पेस्ट में अगर आपको लग रहा है कि कुछ भी लंप्स वगरा है तो आप उसे निकाल भी सकते हैं तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और मिक्शोर कर लिया है कि इसके अंदर कोई भी गुटलिया वगरा ना हो इसके बाद अब हम इसमें अट करेंगे दो चोटे चमब जितनी सूजी तो सूजी आप महीन या मोटी कोई भी इस्तमाल कर सकते हैं जो भी आपके घर में हो उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक कप जितना चावल का आटा आप चाहें तो यहाँ पर सूजी को इसके भी कर सकते हैं सिर्फ चावल के आटे से भी यह नास्ता बनकर तयार हो जाएगा लेकिन सूजी डालने से हमारा नास्ता और पर जदा क्रिस्पी और बहुत जदा दे तक सौट बना रहता है अब हम इसमें डालेंगे पानी तो पानी आपको दीरी ले करके ढलना है पहले आपको एक कप पानी डालना है ताक्ma की हमारी लॉक के मिfinis के पानी भाणी तहला करो यह थैए यह रखना के रखना है तो अब इस मिक्श़र को उन दो दूसरने मिनट के लिए रस प ताक कि यह थोड़ा सा पूल जाए, 2-3 मिनिट के बाद हम इसे चेक करेंगे, 2-3 मिनिट हो चुके हैं और हमारा बैटर काफी अच्छा से पूल गया, अब देख सकते हैं, तो अब हम इसमें एड़ करेंगे थोड़ी सी वजीज, सबसे पहले हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी चमच जिता, साबू, जीरा और एक चौथाई चमच जिता ही हम इसमें एड़ करेंगे रेट चिली फ्लिक्स, अगर आपकी हरी मिस बहुत ज़दा तीकी है, तो आप रेट चिली फ्लिक्स को सकते हैं, तो अब इन सभी चीजों को डालने के बाद हम इसमें एड़ करेंगे स स्वाद अनुसान नमक और थोड़ा सा हम इसमें एड़ करेंगे काली मिच का पाउडर, तो काली मिच का पाउडर टोटल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डालें वरना आप इससे स्किप कर सकते हैं, तो सारी चीजों को डालने के बाद सबसे लास्ने हम इसमे ले लेंगे और इसमें हम एड़ करेंगे आधा कब जितनी नारियल, तो यहाँ पर हमने फ्रेश नारियल का इस्तमाल किया है, इससे हमाई जो चट्की का टेस है, वो बहुत ज़दा अच्छा आता है, तो नारियल को हमने इस तरह से छोटे-छोडे टुकडों में कट कर दि हम इसमें आड़ करेंगे दो कलया लहसुन की, अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं, तो आप लहसुन को सिक्प का सकते हैं, इसके साथ हम इसमें आड़ करेंगे 3-4 हरे अपने स्पाइस की अगोरिपत्ते, इससे हमाई चट्ट्टी बिलकुस साओच जैसी लगेगी, तो यह हिसाब से डालना है तो चले इसे हम फटापट से पेस लेते हैं तो यहाँ पर हमारी चटनी बनकर रैडी हो चुगी और आप देख सकते हैं कितनी जदा थिक और क्रीमी है यह बिल्कुल भी पानी पानी नहीं आप देख सकते हैं इसका टेक्श्चर तो सबसे पहले अपनी बने का इस्तिमाल किया जिससे हमाई जो चटनी है वो बिल्कुल भी पानी पानी नहीं लगेगी यह थोड़ी से थेक बनेगी और एक्दम क्रीमी लगेगी तो यह एक सीक्रेट है इससे हमाई चटनी बहुत जदा अच्छी बनती है साथ ही अब अपनी चटनी को हम थोड़ चटनी की कॉंटिटी सेम रहेगी इसके बाद जैसे यह दोनों चीज़े अच्छे से चटक जाएंगी हम इसमें बना सकते इस टाइम पर हमारी चटपटी से चटनी बनकर राड़ी हो चुकी है तो इसे अब हम साइड में रख देंगे और पटा-पट से अपने नास्ते को स्टार्ट करेंगे तो अब फटा फट से अपने नास्ते को हम बनाना स्टार्ट करेंगे इसके लिए हम एक पैल ले लेंगे और उसे हम अच्छे से गरम कर लेंगे एक तम हाई फ्लेम पर और अपने बैटर को हम एक बार अच्छे से चला लेंगे क्योंकि हमारा जो बैटर है बहुत ज़दा पतले होने की वज़े से सारी चीज़ने नीचे बाइट जाती है तो इसे एक बार आपको अच्छे से mix कर लेना है उसके बाद इस तरह से 1-2 चमज को करीब batter को इस तरह से फैलाना है तो इसे आपको इस तरह का pepper dosa ताइप का बनाना है यह डोसा बहुत ज़्यादा crispy और बहुत ज़्यादा healthy होता है तो इस डोसे को हम medium flame पर अच्छे से crispy होने तक पकने देंगे जब तक यह अच्छे से dry आनी हो जाता तब तक इसे touch नहीं करना है जब यह इस stage पर आ जाएगा यानि कि यह आलके से spots नजर आने लगेंगे अगर आप उन बातों का ख्याल लगेंगे तो आपका नास्ता बहुत ज़्यादा अच्छा और बहुत ज़्यादा crispy बनेगा तो इस तरह से हमने दूसरे डोसे को भी अच्छे से फैला दिया है तो इसे भी हम अच्छे से cook होने देंगे जैसे यह cook हो जाएगा हम इसे पलट देंगे आप इसमे थोड़ा से oil वगएरा भी add कर सकते हैं हमने भी इसमे थोड़ा से oil add किया है ताकि हमारा जो डोसा है वो बहुत अच्छे से crispy हो जाए तो देखे इस तरह से आपको इसे अच्छे से दोनों साइट पका लेना है ताकि आपका डोसा बहुत देर तक क्रिस्पी बना देए तो यहाँ पर आप चाहें तो इसे एक साइट भी अच्छे से सेख सकते हैं तो देखे यहाँ पर हमारा दूसरा डोसा भी बनकर रेडी हो चुका है इसी तरह से हम अपने सारे डोसी को बना लेंगे गार बद से करी को अठचे से बना दूसरा लेंगे